बहुपदों के व्यापक रूप General Form of Polynomials एक घात वाले कुछ बहुपद दिये जा रहे हैं इन्हें ध्यान पूर्वक देखिए P of X पराबर 2X धन 3 Q of X पराबर वर्गमूल 2 रिंट X S of X पराबर 1 बटे 2 गुनित X धन 3 बटे 2 R of X पराबर X धन 2 P of X पराबर वर्गमूल 7 गुनित X रिंट 4 P of X पराबर 2 गुनित कोष्टक में 3X धन 8 इन सभी में अधिक्तम 2 पद हैं सोचे एमम चर्चा करे क्या आप एक घत वाला कोई ऐसा बहुपद बना सकते हैं जिसमें 2 से अधिक पद हो ध्यान रहे बहुपद बनाते समय समान पदों को इखटा करके लिखें उपर के उधारनों के सभी बहुपदों में एक अक्षर संख्या अवश्यक रूप से उपस्तित है दूसरे शब्दों में इसे ऐसा भी कह सकते हैं कि इन बहुपदों में अक्षर संख्या का गुणांग शून्य नहीं है इसके अतिरिक्त इसमें वास्त्विक संख्या धन 3, रिन 4, 1,2, वर्गमोल 2, 0, आदी भी सम्मिलित हैं क्या हम इन्हें A गुणित X धन B के रूप में दर्शा सकते हैं जहां A और B कोई वास्त्विक नियत संख्याएं और A शूर्ने के बराबर नहीं है दूसरे उधारन की A X प्लस B से तुलना करें तो वर्गमोल 2, रिन X बराबर रिन X धन वर्गमोल दो बराबर कोश्टक में रिन 1, गुणित X धन वर्गमोल दो बराबर A X धन B तुलना करें यहां A बराबर कोश्टक में रिन 1, जहां A शूर्ने नहीं है B बराबर वर्गमोल दो जहां वर्गमोल दो एक वास्त्विक संख्या है आप देख रहे हैं बहुपत वर्गमोल दो रिन X A X धन B के जैसा ही है एक और बहुपत को देखें X बराबर एक गुणित X बराबर एक गुणित X धन 0 बराबर A X धन B A बराबर 1 B बराबर 0 इसलिए बहुपत X भी A X धन B के रुप में लिखा जा सकता है अब आप 64 बहुपतों को भी A X धन B के रुप में लिखें AX धन B को X के पदों में एक घात का बहुपत रेखी बहुपत कहा जाता है जहां A और B वास्त्विक नियत संख्या हैं और A 0 के बराबर नहीं है अब इन बहुपतों पर विचार कीजिए 4X की घात 2 धन 3X रिन Y का वर्ग धन 2 X का वर्ग रिन 4X रिन 9 वर्ग मोल 2, M का वर्ग रिन 3 बटे 2, M रिन 9 ये बहुपत एक अक्षर संख्या वाले द्वी घात बहुपत हैं इन्हें वर्ग बहुपत Quadratic Polynomials कहा जाता है इन्हें हम A, X की घात 2, धन B, X, धन C के रुप में लिखते हैं जहां A, B और C वास्त्विक नियत संख्याएं तथा A का मान शून्य नहीं हैं करके देखें पहला पांच कोई वर्ग बहुपत बनाईए दूसरा वर्ग बहुपत में अधिकतम कितने पद हो सकते हैं अधिक घात वाले बहुपतों के व्यापक रूप 4X की घात 3 धन 2X वर्ग धन 5X रिंड 7 Y की घात 4 धन 3Y की घात 3 रिंड 5Y का वर्ग धन 7Y M की घात 5 रिंड 3M का वर्ग धन 2 Z की घात 6 रिंड 5 Z की घात 5 रिंड 3 Z की घात 2 धन 2Z आदी सभी बहुपद हैं हम देख सकते हैं कि इनमें बहुपद की घात बढ़ती जा रही है साथ साथ अधिक्तम संभवपदों की संख्या भी बढ़ रही है इन सब में X, Y, M, Z आदी की विभिन घातनों के अलावा संख्याएं हैं ये सभी वास्त्विक संख्याएं हैं बहुपद की घात उसमें उपस्थित अक्षर संख्या X, Y, M, Z आदी की अधिक्तम घात से तै होती है अतह अधिक्तम घात का गुडांक शून्य नहीं हो सकता इसलिए हमने दो घात वाले भुपद में एक आमान शून्य नहीं है कि शर्त रखी भुपदों के बारे में हम आगे और पढ़ेंगे साथ ही अक्षर के अलग अलग तरह के प्रयोग के बारे में भी जानेंगे सभी घातों के लिए बहुपद के और भी व्यापक रूप को देखेंगे यह सब आगे की कक्षाओं में होगा क्या आप दिये गए अधिक घात वाले बहुपदों को भी उपर लिखे गए AX धन B AX का वर्ग धन BX धन C की तरह लिख सकते हैं शूने बहुपद यदि किसी बहुपद के सभी गुडांक शूने हो जाएं जैसे AX का वर्ग धन BX धन C में A बराबर B बराबर C बराबर शूने हो तो हमें शूने मिलेगा इसे शूने बहुपद कहते हैं इसकी घात अपरिभाशित है अर्थात इसको प्रत्य घात के बहुपद के रूप में लिखा जा सकता है